हलो एवरिवन, वेलकम बेक टू माई यूट्यूब चैनल, मैं हूँ प्रोफेसर निलेश अनन्दवानी, M.S.E. PhD in the Biology ये वीडियो, specially मैंने उन लोगों के लिए बना रहा हूं है, जो के बायो टेकनोलोजी सब्जेट से बिलोंग करते हैं हाँ, आपने सही सुना, अगर आप 1st year Biotechnology में हो, 2nd year Biotechnology में हो, या थो 3rd year Biotechnology में हो, या थो M.S.E. Part 1 Biotechnology में हो, या थो M.S.E. Part 2 Biotechnology में हो, इन 5 year में से आप कौन से भी year में हो, Biotechnology सब्जेट में हो, तो ये वीडियो, specially आप लोगों के लिए हैं गाइस, मैं इस YouTube चैनल के थुरू, Biotechnology सब्जेट्स के सभी वीडियो बना रहा हूँ, मैंने नियर बाउट इंडिया की काफी युनिवर्सिटी के से लिवस को टेली किया हुआ, कंपेर किया हुआ आपस में, फिर हो कलिंगर युनिवर्सिटी हो, औरंगाबार युनिवर्स मैंने काफी युनिवर्सिटी के सिलेबस कलेट किये, और सिलेबस को मैंने आपस में, बायो टेकनोलोजी सब्जेट्स को रिलेट किया, तो मुझे पता चला नियर बोट 80% युनिवर्सिटी का सिलेबस नियर बाउट सेम होते है, 80 से भी ज़ादा गये लोग, तो मैंने बै बैसिकली गेट, सेट, पेट, CSR, NET, यह सब एक्जाम्स के लिए क्वालिफाइड हो सकते हो, तो बायो टेकनोलोजी यह बैसिकली कैसी ब्रांच है, जिसमें हम जेनेटिक्स और इंजिनेरिंग, आप कहलो के बायो मेडिकल इंजिनेरिंग है, तो जेनेटिक कंबिनेशन करके कि यह ब्रांच बनती है, और इस ब्रांच में काफ़े इंट्रस्टिंग स्कॉप है, और स्कॉप इंट्रस्टिंग होने के कारण, मैंने एक कंसेट मेरे माइन में सोची, कि क्यो ना, फर्स्ट एर से लेके MSC पार्ट टू तक के, बायो टेकनोलोजी में ज जब हम student life हैं, तो हुम देखते हैं कि किसी को पूछते हैं अपने फ्रेंड के कुँम क्या पढ़ रह हो लेकिन दिक्कत, प्रोब्लम कहां जनरेट होती है, प्रोब्लम जनरेट होती है, कि अगर आप कोई higher level का standard book पढ़ते हो, no doubt, book तो सब भी genius लोगों नहीं लिखे हुए हैं, उनमें कोई गिला शिक्वा नहीं, सब genius लोगों नहीं लिखे हुए, और university में जो professor पढ़ा रहे हैं, जन्होंने खुदने book लिखे हैं, वो भी genius लोग हैं, उनके लिए मुझे कोई नहीं, वो सब master blaster, best books रहते हैं, लेकिन, as a student level हमें काफी ऐसी confusion होता है, कि जो book की language होती है, वो काफी difficult होती है समझना, और जब हम net set के लिए examination के लिए जाते हैं, तो वहाँ पर language इतनी critical matter नहीं matter यह करते हैं, कि हमें हर concept precisely हमें पता है या नहीं, understanding है नहीं, for example अगर हम यह कहें के plasmid, तो सबसे पहला plasmid कौन था, सबसे पहला chromosome कौन था, lamp brush chromosome किसके अंदर पाया जाता है, ठीक है, यह काफी सारे सवाल है, IDNA technology में सबसे पहला product कौन सा था, humulin, कौन सी company ने यह बनाया था इली-ली and ली-ली company, American-based company थी, तो यह से काफी सारे basic-basic चीजे हैं, मतलब basic से लेके, middle से लेके, difficulty level से लेके higher level था, अब पूरा bio technology का syllabus तो one time में याद रखना है difficult है, लेकिन फिर भी मैंने किया, कुछ university का syllabus compare करके, मैंने कुछ material बनाया, मैं आपको बैताता हूं, अगर आप first year biotechnology में हो, तो semester 1 और semester 2 में आपको subject होंगे, basic biology and methods in biotechnology, अगर आप second year biotechnology में हो, तो आपको subject होंगे, cell biology, metabolism, molecular biology, biophysics, immunology and bioprocess and technology, अगर आप TYBAC third year biochemistry में हो, third year biotechnology में हो, तो आपको subject हुझे इस प्रकार होंगे, genetics, molecular biology, agriculture biotech, animal biotech, industrial biotech, food biotech, environmental biotech, genetic engineering, bioinformatics, plant biotechnology and advanced technology, उसके आगे भी subjects हैं, जैसे bioprocess technology, pharmaceutical biotechnology, applied biotechnology and biometry, अगर आप MSC biotechnology में कर रहे हो, तो MSC part 1 में, same 1 में आपको subject होंगे, microbial physiology and diversity, biochemistry and immunology, और अगर आप second part में हो, part 1 में second semester में, molecular biology, bioanalytical tool, bioprocess technology, फिर part second में, third semester में, genetic engineering, agriculture biotechnology, environmental biotechnology, फिर part second में, last semester, I mean to say fourth semester, pharmaceutical biotechnology and bioinformatics, industrial biotechnology, food biotechnology, business biotechnology, तो यह first year, second year, third year, MSC part 1, MSC part 2, इनका syllabus है, near about maximum Indian universities का, तो मैं आपको कैसे help कर सकता हूँ, जैसे मैंने आपको यह subjects के नाम कहें, मैं individual एक subject select करता हूँ, उन subjects के, उस subject के अंदर जितने भी chapters हैं, उन chapters के अंदर जितने भी topic हैं, उन सभी के सभी topic के उपर वीडियो बनाऊँगा, यह 2021 चल रहा है, 2023 तक, बायो टेकनोलोजी के सभी वीडियो मेरे YouTube चैनल पर, biology exam preparation with निलेश आननवाणी पर upload हो जाएंगे, सिर्फ बायो टेकनोलोजी नहीं, अगर आपके कोई friend है, जो botany से है, जिलोजी से है, बायो कमिस्ट्री से हैं या तो microbiology से, उन लोगों के लिए भी मैंने यही series शुरू की तो yes, एन आने वाले दो साल के अंदर YouTube पे biology से आप कौन सा भी word सर्च करो, मेरा नाम जरूर आएगा वहाँ पे, निलेश आननदवानी, प्रोफेसर निलेश आननदवानी, तो biotechnology से related, biochemistry, microbiology, botany, geology, इन सभी के लिए हमारा वीडियो आने वाले है, especially आप लोग धान दीजे, बायो टेकनोलोजी वाले, ये चैनल आप लोगों के लिए काफी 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 valuable है, आप सिर्फ एक कदम मेरी तरफ आगे बढ़ाई है, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबाके, 99 कदम में आपके तरफ आगे आता हूँ, और आप यकीन नहीं करोगे, कि आपको अ जानलो कल एग्जामिनेशन है, और आपको सभी समझ गया, लेकिन एक टॉपिक नहीं समझ रहा है, तो आप सीधा सीधा यूटूब पे वो टॉपिक डाले, फ़र एक्शंबल आपको plasmid नहीं समझ रहा है, तो involvement बाया आनदवानी सर, ये योटिवपे, डेफिनिटली मेर यहां को प्लापिक क्लियर करने हैं तो यहांद वाणी सिर्क को याद कीजे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अब मिलेंगे हम नेक्स हमारी मुलाकात होगी हमारे ट॑पिक के ऊपर